कल मेरे घर CBI के ओफिसर्स आय थे और दिल्ली सचवाले में मेरे जो एजुटिशन मिनिस्टर का डिप्टी सीम का ओफिस है वहाँ पर भी उन्होंने रेड की थी सारे ओफिसर्स दोनों जगे बहुत अच्छे लोग थे बहुत अच्छे सब ने बहुत विभार किया उनको का बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं जिन्होंने कल बहुत अच्छे से मेरे परिवार के साथ बहुत विभार करते हुए मेरे घर को सर्च किया और मुझे व्यक्तिगत रूप से उनसे मिलके अच्छा लगा कोई अपने घर पर नहीं चाहता है लेकिन अच्छे लोग थे अच्छा लगा मनोश तिवारी जी कह रहे थे कि आठ हजार करोड का घोटाला हो गया है एक साइस पॉलिसी मनीश सौधिया ने आठ हजार करोड का घोटाला किया फिर थोड़ी दर बाद बीजेपी के और एक निताय प्रेस कॉंफेस करने या शायद किसी मीडिया में बाइ सिसोधिया ने कल प्र जब सीवी ऑफिसर्स आये तो वह फायर लेकर आये थे उसमें ना आठ हजार करोड का जिक्र था कि ना 1.100 करोड का जिकr था उसमें लिखा था सूर्शीड कह रहे है कि एक गोटाला हुआ है सूर्सिड करोड का घोटाला हुआ है यह सीवी आई के F.I.R. कह रही है इसमें ना 144 करोड का जिक्र है न 11,000 करोड का जिक्र है 1100 करोड का ना 8,000 करोड का मनोजतिवारी जी वाला जिक्र है कल अमेरिका के एक सबसे बड़े अख़बार और दुनिया के बहुत नामचीन अख़बार नियोर्क टाइम्स में कल एक ख़बच अपी थी जिसमें दिल्ली के एजुकेशन मॉडल को फ्रेंट पेज पे कवर किया गया है ये भारत के लिए बहुत बड़ी बात है बहुत गर्व की बात है कि देश का एजुकेशन मॉडल उस तरफ जा रहा है जहां दुनिया उसकी चर्चा कर रही है भारत के एजुकेशन मॉडल में दुनिया को कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है दुनिया के सबसे बड़े अखबारों को ऐसा दिखाई दे रहा है ताकि वो दुनिया को प्रेड़ित कर सकें उससे दुनिया को बता सकें ये हमारे लिए गर्व की बात है अभी मैं ये देख रहा था कि इसी नियोर्क टैम्स के फ्रेंट पेज पे करीब डेड़ साल पहले य इसमें कोविड के दौरान नदी के किनारे जलती हुई लाखों लाशों की तस्वीरें छपी थी कोविड के दौरान लाखों लाशें मागंगा के किनारे पर किस तरह से गैर इंसानियत से जलाई गई थी उसकी तस्वीर उसकी खबर नियोर्क टैम्स में छपी थी डेड़ स साल पहले जब यह खबर हमने देखी थी और देश के लोगों ने देखी थी तो एक भारतिय के नाते थोड़ा अपने आप शर्म आई थी अपनी गवर्नेस पर शर्म आई थी अपने मॉडल पर शर्म आई थी दुनिया में कोविड हैंडल हो रहा था लेकिन हम ऐसे हैंडल कर थे इस पर शर्म आई थी कि भारत में कोविड हैं कल जब यह खबर छपी तो एक भारती है के नाते सब को गर्व हुआ कि भारत में एजुकेशन का ऐसा मॉडल है जिसको नियूर्क टाइम जैसे अखबार फ्रेंट पेज पे लीड स्टोरी बना बनाके पूरी पिक्चर और पूरी स्टोरी चाप रहें इतना बड़ा अर्टिकल चाप रहें यह मेरे लिए भी गर्व की बात है लेकिन मैं बहुत विनम्रता की साथ कहना चाहता हूं कि यह खबर मेरी उपलब्दी नहीं है यह खबर मेरी वजह से नहीं छपी कि मैंने कुछ ऐसा कर दिया जिसकी तार तो आज जब New York Times के Front Page पे दिल्ली के Teachers का काम छप रहा है और साजुनिया उनकी तारीफ कर रही है तो मैं दिल्ली के Teachers को बहुत-बहुत बधाई देना चाहता हूं मैं उनको कहना चाहता हूं कि इसी तरह लगे रहिए लाखों करोडों बच्चे आने वाली पीडियां इस बा कारण बनाए हम सब के लिए और खास्तोर से हमारी Teachers के लिए गर्व की बात है कल मेरे घर सीवी आई के Officers आए थे और दिल्ली सचवाले में मेरे जो एजुशन मिनिस्टर का डिप्टी सीम का Office है वहां पर भी उन्होंने रेड की थी सारे Officers दोनों जगे बहुत अच्छे लोग थे बहुत अच्छे से अबने बहुत विवार किया उनको उपर से ओडर से है उसकी तामील उनको कर रही है जो भी उनसे सही गलत कराया जा रहा है वो उपर के ओडर से कराया जा रहा है लेकिन मैं व्यक्तिगत रूप से खुद और अपने परिवार की तरफ से उन तमाम CBI Office का बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं जिन्होंने कल बहुत अच्छे से मेरे परिवार के साथ विवार करते हुए मेरे घर को शर्च किया और मुझे व्यक्तिगत रूप से उनसे मिलके अच्छा लगा CBI कोई अपने घर पे न चाहता हूं कि वो एक देश की सबसे बेस्ट एक्साइज पॉलिसी है और उस पॉलिसी को हम पूरी ट्रांसपरेंसी और पूरी इमांदारी से लागू कर रहे थे और बहुत इमांदारी से वो पॉलिसी तयार की गए अगर दिल्ली के LG सहब ने 48 घंटे पहले उस पॉलिसी क को फेल करने की साजिश के तहट अपना फैसला नहीं बदला होता तो आज दिल्ली सरकार को इस बेस्ट एक्साइज पॉलिसी से कम से कम दस हजार करोड रुपए हर साल मिल रहे होते हैं यह लोग कह रहे हैं कि इस पॉलिसी में बहुत बड़ा घोटाला हो गया है कल में मनु दोस्तिवारी जी कह रहे थे कि आठ हजार करोड का घोटाला हो गया है एक साइस पॉलिसी मनीश सौधिया ने आठ हजार करोड का घोटाला किया फिर थोड़ी दर बाद बीजेपी के और एक निताय प्रेस कॉन्फरेंस करने या शायद किसी मीडिया में बाइत करने वो बो च्प सीबी आई के ओफिसर साइट वह एफाई र लेका आये थे उसमें ना आठ हजार करोड का जिक्र था ना इना स्वेश करोड का जिक्र था उसमें लिखा था सोर्सिज कह रहे हैं कि एक करोड का घोटाला हूँा sources कह रहे हैं कि एक करोड का घोटाला हुआ है यह CBI की FIR कह रही है इसमें ना 144 करोड का जिक्र है ना 1100 करोड का जिक्र है 1100 करोड का ना 8000 करोड का मनोजतिवारी जी वाला जिक्र है मैं कह रहा हूं कि यह सब बक्वास कर रहे हैं इस पूरी पॉलिसी में कोई घोटाला नहीं हुआ बहुत शांदार पॉलिसी है जो यह लोग कह रहे हैं इनको ना तो कुछ पता है ना इनोंने कुछ पढ़ा है बस इनको तो कहीं से कोई स्क्रिप्ट जो दी जाती है ये उसको रठते हैं मैं आज आपको बताता हूं कि इस पूरे शोर्षावे के पीछे असली कहानी क्या है इसका सच क्या है सच है कि मुद्धा शराब का घोटाला ही नहीं इनको शराब के किसी घोटाले की चिंता नहीं है इनको घोटाले की चिंता नहीं है अगर इनको शराब के घोटाले की चिंता होती तो गुजरात में हर साल दस हजार करोर रुपए की एकसाइज चोरी होती है अगर सराब की एक्साइज की चोरी की अगर चिंता इनको होती एक्साइज के घोटाले की इनको चिंता होती तो आज ये CBI का पूरा हेड़कॉर्टर गुजरात में शिफ्ट करा देते दस हजार करोड का घोटाला रोकने के लिए और यहीं लोग करवा रहे हैं जो लोग CBI को इंस्ट्रिक्शन्स दे रहे हैं ना यहीं लोग गुजरात में दस हजार करोड रुपए की एक्साइज की चोरी कर रहे हैं लेकिन इनको घोटाले की चिंता नहीं है शराब की एक्साइज की पॉलिसी में हो रही चोरी की किसी की चिंता नहीं है क्योंकि गुजरात में दस हजार करोड की चोरी हो रही है वहाँ CBI नहीं भेजते अगर घोटाले की चिंता होती तो ED का दफ्तर महां खुल जाता ED का पूरा हेड़कॉर्टर हो जाता वहाँ नहीं होरी कोई धर पकड इसलिए मुद्दा तो करप्षन है यह नी मुद्दा तो शराब का घोटाला है यह नी मुद्दा तो घोटाला है यह नी अगर मुद्दा घोटाला होता तो प्रधान मंत्री जी ने कुछ दिन पहले बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे का उदगाटन किया था, आप सब ने दिखा था, आप सब ने दिखाया था, सारे मीडिया ने चलाया था कि प्रधान मंत्री जी ने जिस highway का expressway का उदगाटन किया था पांच दिन के अंदर अंदर वो पूरी तरह से धस गया बहुत बड़ा घोटाला हुआ वो expressway बनाने में highway बनाने में अगर मुद्दा करप्शन होता तो आज CBI और ED प्रधान मंत्री द्वारा उदगाटित किये गए उस महामार्ग के घोटाले बाजों को पकड़ रही होती उनके घर रेड कर रही होती जिन्होंने इतना बड़ा घोटाला कर दिया कि प्रधान मंत्री जी ने जिस expressway का उदगाटन किया पांच दिन में दस गया वो है घोटाला लेकिन जैसा मैं कह रहा हूं मुद्दा घोटाला है यही नहीं शराब या एकसाइज की चोरी इनकी परेशानी है यही नहीं इनकी परेशानी है अरविंद केजरिवाल इनकी परेशानी है कि अरविंद केजरिवाल जिस तरह से अब पूरे देश में काम करने वाले इमांदान मेता के रूप में पहचान बनाते जा रहे हैं और पूरे दे अरवेंद केजरिवाल जी को एक राष्ट्रिय विकलप के रूप में देखया जाने लगा है। ताकत है कि वो एक बहुत तार इमानदार नेता है अर्विंद केजरिवाल जी की दूसरी सबसे बड़ी ताकत है कि उनको काम करना और काम करवाना आता है उनको दिल्ली का एजुकेशन ठीक करके उन्होंने दिखा दिया कि एजुकेशन कैसे ठीक होता है उन्होंने हेल्थ ठी नहीं है कि हैल्थ और एजुकेशन पर दुनिया भर मैं भारत का नाम रोशन करने वाले अर्वींद केजरिवाजी के हैं अच्हां पर नहीं पर दुनि और बन। मेरी गल्ती है तोड़ी ना है वह भी जानते हैं कि कोई ब्रषबताचार नहीं हुआ इनको पताए कि कोई भष्टाचार नहीं हो इसलिए उल्जलूल बखे जाते हैं इनको मैंने भष्टाचार नहीं किया मैंने सिर्फ इतना किया है कि अरविंद केजरिवाल जी का एजुकेशन मिनिस्टर रूम है इसलिए ये कर रहे हैं इसलिए ये साजिस रची जा रही है इनों ने पहले अरविंद केजरिवाल जी के हेल्थ मिनिस्टर को गरफ़तार किया फिर कल मेरे हैं रिट डाल दी अब दो चार दिन में मुझको भी गरफ़तार कर लेंगे तो हैल् प्रविंद केजरिवाल जी का इनका मक्सद है कि उसको रोक वाजा है मैं कहना चाहता हूं कि देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी जी को पूरे देश ने इतना बड़ा जन्मत दिया है ये शोभा नहीं देता प्रधान मंतरी जी को नरेंद्र मोधी जी को ये शोभा न में डालो क्योंकि वो अच्छा काम कर रहे हैं कि सारी दुनिया में तारीफ हो रही है अर्विंद केजरिवाल जी में और नरेंदर मोदी जी में यही फर्क है केजरिवाल जी को अगर कोई अच्छा काम करते हुए दिखता है तो केजरिवाल जी उसकी प्रिसंसा करते हैं उससे प्रेणा लेते हैं उसकी तारीफ करके उसका होसला बढ़ाते हैं और खुद उससे सीखके खुद करना चाहते हैं मोदी जी का रुख यह है कि उनको अगर कोई अच्छा काम करता हुआ दिखता है तो वो उसके काम को रोकना चाहते हैं। उसके काम को साजिश के तहट रोक रोक के उसके लोगों को और उसको CBI और ED का डर दिखा दिखा के उसको रोकना चाहते हैं। दो दिन पहले अर्विंद केजरिवाल जी मेक इंडिया केमपेन लॉंच किया। देश को नंबर वन बनाना है शिक्षा के जरीए, स्वास्त के जरीए, रोजगार के जरीए। इस पर तो सारे देश को गर्व है। इस पर मोदी जी को भी गर्व होना चाहिए कि हमारे देश का एक मुख्यमंत्री मेक इंडिया नंबर वन केमपेन लॉंच कर रहे हैं। हेल्ट और एजुकेशन के जरीए एक देश का विकास करने का विजन लेके चल रहे हैं। मोदी जी के तो इनको सपोर्ट करना चाहिए था। लेकिन जिस दिन अर्विन केजरिवाल जी ने मेक इंडिया नंबर वन केमपेन जारी किया। उसके दो दिन के अंदर अंदर मोदी जी ने केजरिवाल जी के एजुकेशन मिनिस्टर के हैंपे CBI की रेड करवा दी। केजरिवाल जी गरीबों के लिए आम मिडल क्लास आम आदमी के लिए काम करते हैं। उसके लिए सोचते हैं। मोधी जी केवल और केवल अपने कुछ करोड़ पती अरब पती लोगों के लिए अपने कुछ अरब पती दोस्तों के लिए सोचते हैं उनके लिए काम करते हैं केजरिवाल जी 24 घंटे देश के लिए सोचते हैं कि कैसे देश को आगे बढ़ाया जाए, कैसे सारे बच्चों को अच्छी शिक्षा दी जाए, कैसे किसी गरीब से गरीब आदमी का इलाज करवा दी जाए मोधी जी 24 घंटे ये सोचते हैं कि कौन से राज में पोजिशन की सरकार है उसको पैसे देके या CBI का डर दिखा के या ED का डर दिखा के कैसे उसको गिरा दिया जाए मोदी जी 24 घंटे ये सोचते रहते हैं जिस तरह से इनों ने पिछले दिनों में पैसे के दम पे, ED के दम पे, CVI के दम पे, कई सरकारें गिरा हैं, आप से अब भी रिपोर्ट किया है, महराष्ट में, गोवा में, तमाम बिहार में भी किया था, इनों ने, तरनाटक में किया, मद्यपिर देश में किया, पूरे दोष्ट के लोग इन से अब दुखी हैं, कि यार हम सरकार चुनते हैं, मोदी जी केवल 24 घंटे, 24 घंटे उसको गिराने में लगे रहते हैं, आपको देश का प्रधान मंत्री बनाया, आप देश के लिए अच्छा सोचो, जिनको ने कि 2024 का चुनाओ, आम आदमी पार्टी वर्सिज भारती जनता पार्टी होने जा रहे हैं, अब तक लोग पूछते थे कि मोदी वर्सिज हूँ, अब पूरे देश में मात बन रहा है कि मोदी जी नहीं चाहिए, अरविंद केजरिवाल जी को एक मौका देना है, एक मौका अर आविंद केजरिवाल जी के साथ चल रहा है, इसलिए मोदी जी आज रोकना चाहते हैं, आज से 3-4 दिन के अंदर हो सकता है, आज कल परसों में, कभी भी CBI ED भेज के मुझे भी ग्रफतार कर लेंगे, कई सारे और आपने ताओं को भी ग्रफतार कर लेंगे, लेकिन मैं कहन चाहता हूं कि हम भगत सिंग के फॉलोर हैं, हम अपने आपको भगत सिंग की संतान मानते हैं, हम डरने वाले नहीं हैं, तुमारी CBI से, तुमारी ED से, तुमारी CBI के आगे बिकने वाले नहीं है, हम को नहीं तोड़ पाओगे तुम, हम को नहीं जुका पाओगे, हम देश क लिए जेल भी जाएंगे लेकिन लाखों बच्चों का भविश्य समारना बंद नहीं करेंगे करोणा लोगों के इलाज के लिए काम कराना बंद नहीं करेंगे आज हमारे साथ अरविंद केजरिवाल जी के साथ लाखों बच्चों की दुआएं हैं करोणा लोगों की हैं हम आपसे डरने वाले नहीं हैं अगला चुनाव तो अब मुदी वर्षिज अर्विंद के ज्रिवाल होके रहेगा धन्यवाद मरीशी जवाब ये बात कर रहे हैं तो सवाल जी होते हैं कि घेड जो हुई वह एक्साइस पॉलिशी को लेकर हुई और आप एजुकेशन है पे चले जाते हैं यह नहीं बता रहे हैं कि आपने जो पॉलिशी में लास्ट बंद करके पुरानी पॉलिशी को शुदिया अगर फ नहीं कर रही है यहाँ पे हो रही है एडि-cv-a एड मुझे जेल बेजेंगे उन लोगों को जेल बेजते इनकेज तो लोगें वो करा रहे हैं दस हजार करोड की चोरी कर ले रहे हैं लोग मर वारे तो मुद्दा तो असली है कि अरविंद केजरिवाल को कैसे रोखना है इसमें मनोर्टी के 8,000 क्रोड का घोटाला पंया जो कह रही है इसमें वो 우리ुन इसकी 4 जूरुC क्रोड का घोटाला रहे इसमें के बिखर 6.000 क्रोड का घोटाला कर रहे हैं उनके यहां बैठे होते हैं मेरे यहां किसी के यहां किसी के यहां बैठे हैं उनको भी पता है कि गोटाला नहीं है